Hello everyone, welcome to Hotspot Academy. तो स्वागत है आप सबका एक नई सीरीज में जिसका नाम है HISTORY SERIES, जहां आज हम Maharashtra state board 10th class से चैप्टर नंबर 2 जो कि है Histriography Indian Tradition पढ़ने जा रहे हैं या फिर डिस्कस करेंगे। अब देखो ये कंप्लीट चैप्टर होगा, प्लस इसमें हमने माइंड मैप्स भी ऐड किए हैं। अब ये माइंड मैप्स का आपको हेल्प कैसे होगा, this will help you to revise. ठीक है, अब मैं आगे बताऊंगा कि इसमें हम कई ऑथर्स पढ़ेंगे, ठीक है, उनकी बुक्स पढ़ेंगे और उस बुक की कई थीम्स होंगी कि, और सेकंड कि वो कौन से, आ, Histriography या फिर पर्सपेक्टिव को बिलोंग करते हैं। तो ये सब कुछ आपको समराइज मिल जाएगा इस माइंड मैप में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। इस चैप्टर को डिस्कस करने से पहले कुछ बातें समझिए। अब देखो, आ, कई लोगों को वीडियोस नहीं मिल रहे, तो अगर आप प्लेलिस्ट पे जाओगे ऐसे वीडियोस दिखेंगे आपको, तो नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ये अलग से सेक्शन दिख जाएगा। यहाँ पे ये अलग से सेक्शन बनाया हुआ है Maharashtra Board 10th class के लिए। अब यहाँ पे ये सेक्शन में आपको 10th class के जो भी वीडियोस हैं, प्लेलिस्ट है, यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे कि ज्योग्राफी सीरीज, HISTORY SERIES, अब आगे यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस की सीरीज भी यहीं पे आएगी, और अगर फ्यूचर में हम कोई सब्जेक्ट डिस्कस करते हैं 10th class से, वो आपको यहीं पे मिल जाएगा। ठीक है, चलो, तो जिन्होंने भी नहीं देखा है, जैसे ज्योग्राफी सीरीज में हमने chapter 5 wild life and vegetation discuss कर लिया है, और चैप्टर 1 ऑलरेडी डिस्कस है इन HISTORY SERIES, तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करना, वहां से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वरना प्लेलिस्ट में आके आप देख सकते हो। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ेंगे, और ये जो Histriography है और Indian Tradition, इसका क्या इंपैक्ट रहा, क्या कंट्रीब्यूशन रहा, इसके बारे में समझते हैं। अब एक बात समझना है आपको कि हिस्ट्री क्या है। Like basic definition what we understood, history is the study of past. But यहाँ पे हमें क्या समझना है, हिस्ट्री के बारे में जो कोई पढ़ेंगे और उसको अपने हिसाब से लिखेंगे according to their own perspective, उनको कहा जाएगा हिस्टोरियन। मतलब कोई हिस्ट्री है, समझो इंडिया की हिस्ट्री है, तो उसके बारे में जब कोई आदमी लिखेगा अपने एक बुक में, ठीक है, वो लिखने वाले को हम कहेंगे हिस्टोरियन। अब ये जिस हिसाब से लिखते हैं, जो मेथड अपनाते हैं लिखने के लिए, ठीक है, वो अलग होगा और हर किसी का अपना अपना पर्सपेक्टिव होगा। जैसे कि हिस्टो, इसी को हम Histriography बोलते हैं। जैसे कि किसी किसी का पर्सपेक्टिव होगा, मान लीजिए कोई ये कहेगा कि इंडिया प्रॉस्परस थे भाई पहले से ही, बहुत रिच था, कोई कहेगा नहीं इंडिया तो पुअर थे। तो दोनों का अपना अपना पर्सपेक्टिव है, अपना अपना देखने का नजरिया है। Just like the glass, glass में कोई बोलेगा आधा पानी भरा हुआ है, कोई बोलेगा आधा खाली है, तो अपना अपना देखने का पर्सपेक्टिव है। हमारे लिए दोनों इंपॉर्टेंट है।
हमें बायस नहीं बनना है। और सेकंड, हर किसी का अपना मेथड होगा। ये जो रिपोर्ट लिखी है, जैसे हम कोई लेटर लिखते हैं तो टू, फ्रॉम, सब्जेक्ट एक्सेट्रा, तो हर किसी का अपना अपना फॉर्मेट होगा इस लेटर को लिखने का, ठीक है। तो हिस्टो, Histriography क्या है? It is a study of history जो कोई हिस्टोरियन लिखेंगे, and it will represent different perspectives as well as their own method. Everyone, every historian would follow his own method and will have a different perspective. Now how many type of perspectives are there, या फिर कितने Histriography के टाइप्स है, आइए समझते हैं। ध्यान देना है। तो सबसे पहला पर्सपेक्टिव है कॉलोनियल पर्सपेक्टिव। अब कॉलोनियल पर्सपेक्टिव मतलब समझना है कि ये ऐसे लोग हैं जो ग्लोरीफाई करेंगे क्वीन को, वो बोलेंगे वाह वाह, क्वीन की वाह वाह है, और वो बताएंगे कि, अ, जो यूरोप थे, यूरोप है वो ही सब कुछ है, इंडिया सबसे पुअर था और यहाँ पे कुछ नहीं था, ये तो यहाँ पे, अ, क्वीन या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई इसलिए इंडिया का भला हो गया। तो ये ऐसे लोग थे जो नेगेटिव थे when comes to Indian culture, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? जेम्स मिल। फिर इसके एग्जैक्टली ऑपोजिट थे ओरिएंटलिस्ट, ये भी यूरोप से आए थे, राइट, ये भी, अ, America, a, Europe, a, east India company जो यूके है वहां से ही आए थे, बट यूके स्पेन वगैरह। बट इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या समझना है कि ये लोग पॉजिटिव थे, they were positive when comes to the Indian culture. उन्होंने कहा कि इंडियन कल्चर से हम we can learn a lot, ठीक है, we can learn a lot. अब यहाँ पे आप देखेंगे कि इन्होंने संस्कृत पढ़ी, उसको ट्रांसलेट की, तो ये ऐसे लोग थे जो कि इंस्पायर्ड थे, क्यूरियस थे about the Indian culture, curious about the east, east मतलब Indian culture. Example William Jones, Max Muller, Max Muller, इनके बारे में पढ़ेंगे हम। तो देखो ये समराइज वर्जन है, यहाँ से आराम से धीरे धीरे समझने की कोशिश करना, ठीक है। फिर आगे बढ़ेंगे नेशनलिस्ट। अब नेशनलिस्ट कौन थे? They were against this colonial. उन्होंने कहा कि भाई जो आप बोल रहे हो ना इंडिया गरीब था, ऐसा कुछ नहीं था, India was the golden bird, सोने की चिड़िया थी इंडिया। अगर ये सोने की चिड़िया नहीं होती तो आप यहाँ पे आते ही नहीं, और उल्टा आपने हमको कर्जा में डुबा के चले गए आप। तो इनका मतलब क्या था कि इंडियन के रिस्टोर करना इंडियन प्राइड, जो हमारा कल्चर था, हमारा ट्रेडिशन था, हम उस, उस जमाने के सुपर पावर थे, हमको वो वापस लाना है। कैसे लाएंगे? इन्होंने कहा कि खुद की बुक लिखना स्टार्ट करो, ये अंग्रेजों की लिखी बुक पढ़ोगे तो आप भी अगेंस्ट इंडिया चले जाओगे। तो इन्होंने खुद की बुक लिखना स्टार्ट की। एग्जाम्पल कौन थे? जस्टिस रानाडे, वी के रजवाड़े, वी डी सावरकर, ये सब हम आराम से पढ़ेंगे। फिर मार्क्सिस्ट, मार्क्सिस्ट अपना इंस्पिरेशन लेते हैं कार्ल मार्क्स से। कार्ल मार्क्स जी ने कहा था कि दुनिया के अंदर इनइक्वालिटी है, सबके पास सेम अपॉर्चुनिटी नहीं है, ठीक है। तो और ये सब क्यों हुआ? Because of money. Important कौन है इसमें? कंट्रीब्यूटर या फिर थिंकर, इस दामोदर कोसांबी, कॉमरेड डांगे एक्सेट्रा, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर सब अल्टर्न, सब अल्टर्न मतलब the lower section of society. अभी तक हमने डायनेस्टीज, किंग के बारे में पढ़ा है, but lower class, depress class, उनके बारे में भी तो जानना इंपॉर्टेंट है। तो इनके बारे में ये सब अल्टर्न वाले लिखेंगे। सब अल्टर्न मतलब the lowest of the lowest section of the society, bottom rank of the people. Example Mahatma Phule ji, doctor Baba Saheb Ambedkar, दोनों ही इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटी है, ठीक है, दोनों के बारे में समझेंगे। फिर हम समझेंगे फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट ये ऐसी अप्रोच है विच बिलीव्स, एक मिनट इसको थोड़ा रब कर लेता हूं मैं, हाँ, फेमिनिस्ट एक ऐसी अप्रोच है, एक मिनट ना, हाँ, फेमिनिस्ट एक ऐसी अप्रोच है जहां पे women, we believe in equal opportunity, ठीक है, इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर विमेन। अब एक्चुअली हुआ क्या है, we live in a society जो कि मेल डोमिनेटेड है, राइट। हर जगह पे आप देखो, आ, मेल का ही बोलबाला है, राइट। फीमेल को इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती, इसलिए सरकार बहुत कुछ करती है, जैसे बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ, राइट, फिर स्कॉलरशिप देना एक्सेट्रा, ताकि विमेन को भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। अब इनके बारे में जो मेल डोमिनेंस के अगेंस्ट बात करने के लिए थिंकर्स का राइज हुआ, जैसे कि first was Tarabai Shinde, important है, first women to write on feminist, और फिर रमाबाई शिंदे एक्सेट्रा, रमाबाई और भी है, पंडिता रमाबाई, और भी हम आगे पढ़ेंगे। तो ये था जर्नल कि कितने टाइप के पर्सपेक्टिव हो सकते हैं। These are the journal perspectives. कोई कॉलोनियल होगा, कोई ओरिएंटलिस्ट होगा। अब कॉलोनियल वाले जो भी थिंकर होंगे वो हमेशा क्वीन की वाह करेंगे। ओरिएंटलिस्ट न्यूट्रल रहेंगे, वो इंडिया की कल्चर से बहुत कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। नेशनलिस्ट इंडिया के रिस्टोर करेंगे एशियन ग्लोरी। मार्क्सिस्ट बोलेंगे कि दुनिया के अंदर पैसा ही सबकी जड़ है। सब अल्टर्न बोलेंगे कि लोअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी के बारे में ये कम है वो कम है, इनको भी अपलिफ्ट करना पड़ेगा। फेमिनिस्ट बोलेंगे कि विमेन को इक्वल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए क्या-क्या एफर्ट लेना चाहिए। तो ये था जर्नल ओवरव्यू, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो, अगर हम, अ, शुरुआत करें, अ, Histriography की एशियन में, तो स्टार्टिंग में समझना है कि एशियन में कोई भी रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं मिला हमें, ठीक है। वहां पे कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं था, जो भी था, एक मिनट देना थोड़ा, हाँ, जो भी था, whatever we have research is oral listicles. जैसे कि ये पवाड़ा है, यहाँ पे क्या होता है, हम हीरोइक इवेंट जो है उसको नरेट करते हैं, राइट, हीरोइक इवेंट को नरेट करते हैं, जहां से हमें ये पता चलता है कि उस टाइम पे क्या था। मतलब कि इस पवाड़ा मतलब is like a song, like folklore, इससे हमने हिस्ट्री को प्रिजर्व करने की कोशिश की है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ये सब ओरल था, रिटर्न कुछ नहीं था। तो earliest written document of the, uh, of any history हमें कहाँ में मिलता है, is the Indus valley civilization. ये जो सील्स मिले थे हमें यहाँ पे, यहाँ से हमें पहला रिटर्न डॉक्यूमेंट मिलता है। अब इसके सील्स के अंदर जो स्क्रिप्ट थी, जिससे हम लैंग्वेज लिखते हैं, जैसे देवनागरी लिखते हैं फॉर hindi एंड मराठी, वो आज तक हम पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है। So Harappan seals and the artefacts confirm that Indian had mastered the art of writing कभी as early as third millennium before common era, perhaps before that, या फिर इससे भी पहले। तो अभी तक इसको पढ़ नहीं पाए, इसलिए हम डायरेक्टली कंफर्म बता नहीं सकते। ये तो कार्बन डेटिंग के थ्रू हमने कुछ प्रिडिक्ट किया है। However Harappan scripts is yet to be successfully deciphered, मतलब इसके अंदर क्या लिखा है, इसकी मीनिंग आज तक हम कोई बता नहीं पाया, राइट, इसलिए हमें कोई एक्सपर्ट चाहिए, इस पर काम चल रहा है, तो जब मिल जाएगा तब शायद हमें और डिटेल्स पता चले। अब आगे बढ़ते हैं। सो अर्लीस्ट, अ, जो डॉक्यूमेंट मिला है रिटर्न, वो बिलोंग करता है मौर्यन एम्पायर के टाइम पे, अशोकन मौर्यन टाइम्स, राइट। इसके अंदर इंस्क्रिप्शन लिखे हुए थे, जैसे पत्थर पे आप ऐसा कार्व आउट करते हो या फिर कोई मेटल पे लिखते हो, उसको बोलते हैं इंस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे स्टोन को कार्व किया था, देखो ये जो दिख रहा है सारनाथ का एम्बलम, ये स्टोन से ही बना हुआ है, मोनोलिथिक स्टोन है, राइट। ये रहा।
तो his edicts inscribe the natural rocks and stone pillars. First century C, मतलब ये रिटन डॉक्यूमेंट, अर्लीस्ट डॉक्यूमेंट जो है हमें मौर्यन टाइम पे मिलता है। फिर फर्स्ट सेंचुरी कॉमन एरा से क्या हुआ, we began to write in the on coins. अब कॉइन्स से क्या होगा, metal images etcetera, sculptures also on copper plates. अब ये कॉइन्स पे लिखना स्टार्ट किया, मतलब क्या होगा, यहाँ से हमें और इन्फॉर्मेशन, हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अब ये सब इन्फॉर्मेशन क्या होगी, this will act as a source, ये सोर्स की तरह एक्ट करेगी हमारी थ्योरी को प्रपोज करने के लिए, राइट। क्रिटिकल मेथड में हमने क्या समझा था कि क्रिटिकल मेथड में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का ही रेफरेंस लेना है, ना कि किसकी बोली हुई बात को समझना है। तो उसमें ये इंपॉर्टेंट सोर्स का काम कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हमने रॉक्स पे बनाना स्टार्ट किया, इंस्क्रिप्शन पे जो मौर्यन टाइम का था, वहां से हमें रिटर्न डॉक्यूमेंट का प्रूफ मिलता है। फिर we started first century से उस पर कॉइन पे भी यूज करना स्टार्ट किया। अब देखो कॉइन्स पे दिख रहा है, तो यहाँ पे समझो कि ये कुषाणास के टाइम का था। फिर समझो कि यहाँ पे हम ऐसा बोल सकते हैं शायद इसको ये गॉड मानते होंगे, they might be considering God. और फिर इसका जो मेटल है समझो गोल्ड का होगा, तो हम ये बता सकते हैं कि किंग का जो शासन था उसमें अच्छा खासा पैसा था, इकोनॉमी स्टेबल थी। सिल्वर पे आ गए तो हम सोचेंगे शायद इकोनॉमिक कंडीशन डिटोरेट हो रही थी। कॉपर या फिर टिन पे चले गए तो समझना कि इकोनॉमी हालत ज़्यादा ही खराब थी। मतलब कि ये जो कॉइन्स है या सील्स है उनके बारे में तो इकोनॉमी की हालत पता चलेगी, सोशल के बारे में पता चलेगा। अब यहाँ पे समझो गॉड का फोटो है तो हम समझेंगे शायद लोग एथिस्ट थे, भगवान में बिलीव करते थे, या फिर आ, कुछ समझो वॉर का पिक्चर होगा तो समझना कि वॉर क्या बता रहे थे। तो मतलब this coin can narrate us many insights, journey note about the dates of various kings, dynasties, territorial extent, administration, various empires, kingdoms etcetera, climate, famine, सब कुछ इस कॉइन के बारे में पता चलता है, राइट। हाँ, तो ये इंपॉर्टेंट सोर्स काम कर सकता है। और फिर देखो ये कैसे इंटरनेशनल ये ट्रैवलर थे जो बाहर से आए थे। अब जब ये भी आएंगे आगे हम पढ़ते हैं, ध्यान देना। So ancient Indian literature including the epics Ramayana and Mahabharata, देखा होगा आपने, right. Purana, Jains and Buddhist text, देखो ये दोनों जैन और बुद्धिज्म, इनका जो बर्थ प्लेस है रिलीजन का, दैट्स इंडिया, राइट। सिद्धार्था, महावीरा, कभी आराम से पढ़ेंगे आपको, अभी के लिए इतना समझना है। Historical accounts by the Indian authors and also the travelogues of foreign travelers are important source of history. अब इंडियन ऑथर्स जिन्होंने लिखा है वो भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, प्लस जो ट्रैवलॉग्स है फॉरेन ट्रैवलर्स के, जैसे कि मान लो आज तो आपके पास फेसबुक है, इंस्टाग्राम स्टोरीज वगैरह है, राइट। तो वहाँ पे आप आपका पोस्ट कर सकते हो स्टेटस, पर उस जमाने में ये था नहीं, तो लोग अपने बुक लिखते थे, अपना ब्लॉग लिखते थे कि आज I visited in India, तो वहाँ पे मैंने ये देखा। तो this both can act as an important contribution, right, जिससे हमको इंसाइट्स मिल सकती है हिस्ट्री के बारे में, राइट। तो ये सब कुछ था। और एक्चुअल में जो ओरिएंटलिस्ट है they are more fascinated, right, आगे हम पढ़ेंगे, तो this act as an source, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, अब थोड़ा ध्यान देना यहाँ पे, यहाँ पे आपका कंप्लीट जो आगे हम पढ़ेंगे मिडिवल और अर्ली वाला, ये पूरा यहाँ पे समराइज्ड है।
सब कुछ यहाँ पे समराइज्ड है, राइट। अब ध्यान देना कि सबसे पहली जो बुक है, यहाँ पे बुक है, यहाँ पे ऑथर का नाम लिखा हुआ है और उनकी क्या थीम थी। एडिशनल कुछ इन्फो आपको लिखना है तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। जैसे कि फर्स्ट था हर्षचरित। अब ये किसने लिखा था? भाना भाटा, भाना भाटा ने लिखा था। और थीम क्या थी? इन्होंने लिखी थी बायोग्राफी ऑफ किंग हर्षा। फिर रजत तरंगिनी, ये क्या था? कल्हणा जी ने लिखा था। It was the history of Kashmir. अब इन्होंने क्रिटिकल मेथड अपनाया था, मतलब कि ओरिजिनल सोर्स, क्रॉस क्वेश्चन, ये सब कुछ इन्होंने किया था। जब तक कि ट्रुथ ना मालूम पड़े, इंफॉर्मेशन ट्रू ना हो, तब तक उन्होंने एक्सेप्ट नहीं की थी। फिर तारीख ए फिरोज शाही, किन्होंने लिखा था? ज़हीरुद्दीन बरानी ने। अब रूलर्स फेल टू पॉलिसी, इन्होंने कहा था कि डायनेस्टी के बारे में तो लिखना ही है, पर उनकी जो पॉलिसी फेल हुई है और इंपैक्ट क्या था टीचिंग का, सेंट्स का क्या इंपैक्ट था, ये भी लिखना इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने क्या किया था? और ब्रॉडर कर दिया था। किसको ब्रॉडर कर दिया था? हिस्ट्री को। फिर तुरुक ए बाबरी, बाबरी लिखा था खुद बाबर ने, जब बाबर आए थे फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में, first Panipat, war of Panipat, right. तब उन्होंने खुद ने लिखा था, ऑटोबायोग्राफी है, खुद ने लिखा था सोशल इकोनॉमिकल पॉलिटिकल कंडीशन। जैसे कि मान लो अगर बाबर इंडिया में आए थे अटैक करने के लिए, इब्राहिम लोदी को हराने के लिए, तो क्यों आए होंगे? हम इकोनॉमिक कंडीशन एकदम स्ट्रांग होगी, राइट, और पॉलिटिकली वीक होंगे, तभी तो अटैक करने आए ना, वरना पॉलिटिकली भी स्ट्रांग होते तो कोई कोई आता अटैक करने नहीं। तो यहाँ से भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। फिर और पर ये इनका पर्सपेक्टिव हुआ, राइट, इतना याद रखना। फिर अकबरनामा, अकबरनामा लिखा था अबुल फजल ने, क्रिटिकल Histriography थे, इन्होंने भी हर चीज को जब तक क्रॉस वेरीफाई नहीं किया एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये स्क्रीनशॉट ले लेना आप, यहाँ पे आपका पूरा जो है ये आगे जो पढ़ेंगे वो रिवाइज्ड है, ठीक है। अब फटाफट देख लेते हैं, ये बायोग्राफी थी, ये किंग हर्षा थे, ये इनकी बुक लिखी गई थी, किन्होंने लिखा था यहाँ पे भाना भाटा, राइट। फिर आएंगे, ये कल्हणा, कल्हणा जी ने लिखा था रजत तरंगिनी, इसमें था कश्मीर के बारे में। इंपॉर्टेंट क्या है, critically examining various sources like inscription, coins, remains of Asian monuments, dynasty, records and local tradition. इन्होंने खुद ने ही उसको क्रॉस वेरीफाई किया, जब तक सही नहीं माना एक्सेप्ट नहीं किया, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, ऑथर कौन है, थीम क्या है और किसने लिखा था और बुक का नाम क्या है, बस। फिर अभी कोर्ट्स ऑफ मुस्लिम के अंदर सबसे पहले आएंगे कि यहाँ पे इन्फ्लुएंस था अरेबिक और पर्शियन का। जैसे कि आज हम देखते हैं रिमिक्स गाने बनते हैं, जहाँ पे हम क्या करते हैं, रिमिक्स मतलब what, Bollywood songs plus your Hollywood beats, तो ये रिमिक्स बन गया। ऐसे ही ये इन्फ्लुएंस हुआ हमारे बॉलीवुड म्यूजिक पे। सेम मुस्लिम्स पे किस किस का, मुस्लिम जो कोर्ट ऑफ आर्ट था उस पर इन्फ्लुएंस था अरबिक और पर्शियन का। अब ज़ियाउद्दीन बरानी ने अपनी बुक लिखी थी तारीख फिरोज शाही, जहां पे उन्होंने लिखा था the purpose of Histriography. He writes about the rulers valour and policies welfare. उनकी बड़ाई भी करनी है आपको, उनका वेलोर था, करेज का था, उसके बारे में लिखना है, बट उसके अलावा वो कहाँ कहाँ पे फेल हुए और क्या क्या पॉलिसीज उनकी गलत थी वो भी इंपॉर्टेंट है, उससे ज्यादा सीख सकते हैं आने वाली जनरेशन, राइट। और उन्होंने कहा था हमें यह भी समझना है कि impact of teaching of the wise and learn and the saints and the cultural life of the people. Saint से क्या क्या इंपैक्ट रहा, ये वो भाई साहब है, और उससे हमारा सोसाइटी कैसे इवॉल्व किया, इसलिए ही Barani expanded the scope of Histriography.
ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे। अब ये बाबर भाई साहब है, ये कब आए थे? 1526 फर्स्ट पानीपत में। So Babur founded the Mughal empire, इसके बाद ही मुगल साम्राज्य स्थापित हुआ हिंदुस्तान में, राइट। फिर बाबर के बाद हुमायूं एक्सेट्रा। अब आराम से पढ़ेंगे। हमारे लिए क्या है, पहले ये समझना इंपॉर्टेंट है इन्होंने लिखा क्या था। तो इनके बुक का नाम था Turk e Baburi, in which description of the battle fought by him is recorded. अब उसके अंदर also what is recorded, also recorded the minute, एकदम छोटे छोटे observation of various regions and cities travelled by him, including the local economy, customs and flora. Flora means what? Flora and fauna. Flora means your vegetation कैसा था एक्सेट्रा, ठीक है, पढ़ा था ना हमने वाइल्ड लाइफ में, देख लेना। तो माइन्यूट डिटेल्स हमको यहाँ पे मिलती है। ये आपका क्वेश्चन भी पूछा हुआ है टेक्स्ट बुक में, ठीक है। ये ऑटोबायोग्राफी थी, खुद ही भाई साहब ने लिखी थी, इसमें हर चीज के बारे में माइन्यूटली एक्सप्लेन किया हुआ है। फिर अबुल फजल, अबुल फजल ने लिखा था Akbarnama, he was the poet at the time of whom, Akbar, right. अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, he was very important from the point of view of critical Histriography. क्यों? इन्हें हर किसी चीज को क्रॉस वेरीफाई किया था। His method of collecting authentic historical documents, authentic मतलब जो ट्रू है, जो वेरीफाई कर सकते हैं, उसी को उन्होंने लिया था, उसी बेस पे अपनी थियरी दी थी। स्क्रूटनी, उन्होंने डिफरेंशिएट किया था ये सही है कि गलत है, कैसे? By using certain practice, scientific principles basically is looked upon, uh, looked upon as a devoid of bias. उन्होंने कोई बायस नहीं रखा। जैसे समझो कि वो मुगल एम्पायर में थे, तो मुगल एम्पायर ने कुछ नेगेटिव, कुछ गलत भी किया है, तो उन्होंने डायरेक्ट लिखा कि गलत है, वो गलत है। उन्होंने अपना बायस नहीं रखा। जैसे कि मुगल एम्पायर में अगर मैं नेगेटिव लिखूंगा तो मुझे शायद अपने राज दरबार से निकाल दे, तो वो डरे नहीं। उन्होंने जो नेगेटिव था उसके बारे में नेगेटिव लिखा, जो अच्छा था उसके बारे में अच्छा लिखा। यही काम होता है एक थिंकर का, एक स्कॉलर का, ठीक है। जो भी पॉलिसीज सही है उसके बारे में सही बताए, जो गलत है उसके बारे में गलत बताए, ताकि क्या हो, आने वाली जनरेशन इससे सीख सके, right. And hence he was realistic. जो हुआ था वो सब कुछ हम वहां से क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं, इसलिए we can say he is an important source for history, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और हम वापस ये समराइज है, बखर क्या है, बखर में हम यूलॉजिस्ट पढ़ेंगे। यूलॉजिस्ट मतलब कि हीरोइक इवेंट्स जो हुए थे उस जमाने में, वो सब यहाँ पे रिकॉर्डेड है। फिर इंपॉर्टेंट बखर कौन सी है, सभासद बखर, जो लिखी थी कृष्णाजी आनंद सभासद जी ने। यहाँ पे information about the rule of Chhatrapati Shivaji Maharaj, इनके टाइम पे गवर्नेंस कैसा था उसके बारे में पता चलता है हमको यहाँ से। फिर भाऊ साहेबांची बखर और पानीपतची बखर, इसके अंदर कौन सा वॉर है, वॉर ऑफ पानीपत के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर होलकरांची बखर, अभी होलकर जो थे इनके पास इंदौर का शासन था, राइट। अब उनके बारे में लिखा हुआ है कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ होलकर। अभी इन्होंने सब डिवीजन किया हुआ था इस बखर का, मतलब कि डायनेस्टी के बाद कौन आएगा, पॉलिटिकल सिचुएशन कैसे हैंडल करनी है, सब कुछ डिटेल डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे मिलता है। इनके बारे में जानना है तो ये बेस्ट सोर्स है, ठीक है। तो ये वापस समराइज वर्जन है, राइट। आराम से स्क्रीनशॉट ले लेना और हम इसके बारे में अभी ऊपर ऊपर मतलब कि फटाफट इसके बारे में समझ लेते हैं।
राइट। फिर बखर जो स्टार्टिंग पढ़ा था is an important historical document, बिल्कुल है, of medieval times. It contains eulogies of heroes, stories of historical events, battles, lives of the great man. मतलब एकदम इंस्पिरेशनल स्टोरीज वगैरह सब आपको यहाँ पे मिलेगी कि कैसे मराठा एम्पायर जो था वो एक्सपांड किया, किससे कैसे वॉर लड़े एक्सेट्रा। ये देखो इसकी एग्जाम्पल है। फिर आ, मर, आ, मराठी बखर आर वेरियस टाइप्स। सभासद बखर जो लिखी थी कृष्णा जी आनंद सभासद जी ने during the reign of Chhatrapati Rajaram, इनके शासन में ये बुक लिखी गई थी। भाऊ साहेबांची Bakhar describes the battle of Panipat. ठीक है, एक मिनट ना आगे बढ़ेंगे, एक मिनट। हाँ, अब होलकरांची कैफियत, राइट, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन ऊपर नीचे हो जाए तो इग्नोर कर देना, राइट। होलकरांची Kaifiyat provides the information about the Holkars and their contribution to Maratha rule. देखो divided into various types such as biographies, dynasty etcetera, मतलब इतना डिटेल डॉक्यूमेंट था। तो ये इंपॉर्टेंट प्रूफ है इनके बारे में कि कैसे शासन किया होगा, और इनके ऊपर कोई भी थ्योरी देनी हो तो इससे हम क्रॉस वेरीफाई करके अपनी थ्योरी को सही बता सकते हैं या फिर उसको ट्रुथ रख सकते हैं आगे, राइट, ट्रू इन्फॉर्मेशन बता सकते हैं। चलो आगे पढ़ेंगे, एक मिनट जरा, ठीक है। तो अब फिर हम जो आगे पढ़ेंगे उसका समराइज वर्जन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब हम आगे पढ़ेंगे Colonial Histriography, जैसे कि जेम्स मिल की बुक लिखी गई थी the history of British India, ये फर्स्ट बुक थी बाय ब्रिटिशर, ठीक है, यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में लिख लेना। थीम क्या थी? The to glorify what queen and to criticise Indian culture. फिर हिस्ट्री ऑफ इंडिया लिखा था माउंटस्टुअर्ट एल्फिंस्टन ने। फिर आएँगे ग्रैंड डफ, ये न्यूट्रल थे, इन्होंने क्रिटिसाइज किया था किसको, ब्रिटिशर्स को, कि कंडेम किया था उनको, क्रिटिसाइज किया था इंडियन कल्चर के बारे में। उन्होंने कहा था इंडियन कल्चर से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे इन्होंने बुक लिखी थी द हिस्ट्री ऑफ मराठास, इन्होंने यहाँ से कहा था कि मराठा जो वॉरियर्स थे इनके पास जो करेज था उससे अंग्रेज बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे for example Tanaji, right, he sacrifice his life, right, पर डिफीट किया था उन्होंने, राइट। तो ये कुछ सीखने वाली बातें हैं। और ये अंग्रेज क्या थे, ये डिप्लोमेसी में बिलीव करते थे, राइट, ये वॉर वॉर करने में इनका ज़्यादा मकसद नहीं था, ये हमेशा इसको उससे लड़ाते थे, कभी वेलोर नहीं दिखाते थे, राइट। तो उन्होंने कहा ये कुछ हम यहाँ से सीख सकते हैं। फिर Frederick Max Muller important personality है, मतलब कि देखो इन्होंने हितोपदेश, राइट, फिर सेक्रेड बुक ऑफ ईस्ट और इवन ऋग्वेदा, इतना कॉन्क्रीट डॉक्यूमेंट, मतलब आज भी आप देखो वेदास हमारे पास चार है, राइट, ऋग्वेदा, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, तो उन्होंने ऋग्वेद पूरा पढ़ लिया, राइट, और फिर उसको ट्रांसलेट भी किया संस्कृत से जर्मन में, और ये हितोपदेश भी। तो Sanskrit the most ancient language of Indo European language, उन्होंने कहा कि संस्कृत ये शायद मदर है और ऑफ लैंग्वेजेस, ऑल लैंग्वेजेस, मतलब ये कौन है, ये ओरिएंटलिस्ट है। फिर आएँगे rise of Maratha power, justice Mahadev Ranade, इन्होंने कहा था कि जो मराठा जी का, मराठा साम्राज्य का राज राइज हुआ था ये ऑल ऑफ अ सडन नहीं हुआ था, ये प्रॉपरली प्लान्ड और ग्रेजुअली डेवलप हुआ। मतलब सोशली हम पहले डेवलप किए, फिर कल्चरली, फिर रिलीजियसली, और फिर एक शासन सेटअप हुआ, अचानक से सेटअप नहीं हुआ। और ये नेशनलिस्ट थे, राइट। इन्होंने क्रिटिसाइज किया था किसको, ये जो लोग थे जेम्स मिल वगैरह, इनको क्रिटिसाइज किया था, इनके थिंकर्स को। फिर आएँगे मराठांचा इतिहास साधने, वी के राजवाड़े। अब इन्होंने क्या किया था, जो थ्योरी दी थी किसने, ग्रांट डफ ने, इन्होंने बस 10 पॉइंट बताए थे मान लो मराठास के बारे में, तो उन्होंने कहा था कि 10 पॉइंट नहीं है, ये एक्चुअली 100 पॉइंट है। तो इन्होंने इनकी थ्योरी को और एक्सपांड किया था और इन्होंने कहा था कि हिस्ट्री ऑल इंक्लूसिव है, आप सिर्फ राजा महाराजा के बारे में नहीं बता सकते, आपको कॉमन पीपल के बारे में भी बताना पड़ेगा, image of the history of the past, right. अब इसका आराम से स्क्रीनशॉट ले लेना, यहाँ पे पूरा समराइज है। अब इसके बारे में हम समझते हैं, ध्यान देना। तो मिडिवल टाइम में फर्स्ट तो इंपॉर्टेंट है ये अलेक्जेंडर कनिंघम और ये जॉन मार्शल। अलेक्जेंडर कनिंघम ये फर्स्ट डायरेक्टर भी थे, तो देखेंगे अभी। In the twenty century the Indian archaeological exploration and research started under the British rule. मतलब ये ओरिएंटलिस्ट है। आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन मतलब क्या है कि ये साइट्स को विजिट करेंगे और वहाँ से इंफॉर्मेशन निकालेंगे, जैसे कि इंडस वैली पे विजिट करना, वो सील्स मिलना एक्सेट्रा, वो इन्होंने किया था। अभी भी एक्टिव है ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे इंडिया में, राइट। तो इनका कंट्रीब्यूशन था। Number of Asian sites were, एक मिनट देना, so number of sites were excavated, मतलब कि यहाँ पे जाके उन्होंने साइट्स को एक्सकवेट किया था, वहाँ से चीज़ें बाहर निकाली थी और उस पर फिर साइंटिफिक मेथड लगा के चीज़ों को जानने की कोशिश की थी, under the supervision of sir Alexander Cunningham. ये भाई साहब the first director general of archaeological survey of India, first director है, याद रखना। He choose mainly the sites mention in the Buddhist text. Buddhist text क्यों? क्योंकि वहां पे अर्लीस्ट डॉक्यूमेंट मिला था हमको, याद है, रिटन डॉक्यूमेंट, तो वही साइट पे आके उन्होंने एक्सकवेट करना स्टार्ट किया, जिससे कि कोई और इंफॉर्मेशन मिले तो थ्योरी को हम प्रूव कर सकते हैं, मतलब again what, critical examining, right. फिर Harappan civilization was discovered during the tenure, मतलब किसके शासन में हुआ था, सर जॉन मार्शल, ये भाई साहब के टाइम में, ठीक है। Because of this discovery antiquity of Indian history could be traced to 3 millennium before common era और अर्लियर। अगर ये नहीं करते तो हमें और पता नहीं चलता डिटेल में, राइट। तो इनका कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे। फिर 3 volumes the history of British India, ये फर्स्ट आदमी थे जिन्होंने लिखा था और ये क्रिटिकल थे, किसके बारे में, ये नेगेटिव थे अबाउट इंडियन कल्चर। उन्होंने कहा कि इंडियन के बाद कुछ नहीं था, सब कुछ अंग्रेजों ने ही दिया है, ठीक है। ये कॉलोनियल वाला अप्रोच है, right. So he written the book James Mill in eighteen twenty, 1817, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बुक का नाम इंपॉर्टेंट है। This was the first book, important है, first book of Indian history written by an British historian, मतलब कि ये कॉलोनियल थे। फिर it clearly reflects an absence, यहाँ पे एब्सेंस था किसका, ऑब्जेक्टिव पर्सपेक्टिव का, मतलब कि ये थे बायस। बायस किसको थे, क्वीन को लेके, इसलिए इन, इन्होंने इंडियन कल्चर को हमेशा गलत बताया। फिर प्रेजुडिस, मतलब कि पहले से चलते थे कि भाई ये तो सांप पकड़ने वाला देश है, इनके पास क्या टेक्नोलॉजी होगी, क्या हो गया एक्सेट्रा, ठीक है। And about various aspects of the Indian culture. फिर उनके बाद आए थे the history of India written by Mountstuart Elphinstone, ये गवर्नर ऑफ बॉम्बे। तो यहाँ से हमें क्या समझना है, ये दोनों जो थे वो कॉलोनियल Histriography के थे। फर्स्ट बुक लिखी थी और by any Britisher was the history of British India. चलो आगे बढ़ेंगे, ध्यान देना। फिर मराठा एम्पायर, अब देखो मराठा एम्पायर सबसे पावरफुल और स्ट्रॉन्गेस्ट एम्पायर था after decline of Mughal. But यहाँ पे क्या हुआ, इंटरनल इश्यूज के वजह से वो एम्पायर उतना राइज नहीं कर पाया। तो कभी आराम से पढ़ाएँगे। तो अब हम पढ़ते हैं the history of Marathas, किसने लिखा था? ग्रैंट डफ ने। So the period of Maratha empire is very important बिल्कुल in Indian history. Grant Duff name stands out among the British officers who wrote about the Maratha history. Maratha history के बारे में इन्होंने लिखा था। फिर ही wrote book title the history of Marathas, ये वाली। ही एक मिनट देना, थोड़ा स्कोर अप कर लेते हैं। हाँ, his book is published in 3 volumes. Grant Duff writing also shows the British inclination of condemning, मतलब कि जो हमेशा आप नेगेटिव बात बोलते हो, इतना नेगेटिव है नहीं इंडियन कल्चर, यहाँ से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, इन्होंने कहा था। अब इनकी थ्योरी को फर्दर एक्सपांड करेंगे वी के रजवाड़े, राइट। चलो आगे बढ़ेंगे। फिर देखो ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ऑथर क्या है, उनकी बुक कौन सी लिखी है और उनकी थीम क्या थी, बस इतना याद रखा हो जाएगा। फिर ये सेम हुआ था when comes to the Rajasthan history, वहाँ पे था similar tendency is witness in Colonel Tor's writing about the Rajasthan history. 2 volumes written by William Wilson Hunter on the history, uh, Indian history shows show a somewhat impartial treatment, मतलब कि यहाँ पे दिखता है कि इम्पार्शियल ट्रीटमेंट था, उनको इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दिया गया ऑफ दिस सब्जेक्ट। फिर नीलकंठ जनार्दन कीर्तने एंड विश्वनाथ काशीनाथ रजवाड़े, इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था कि हमको हमारी हिस्ट्री खुद लिखनी पड़ेगी, लोकल पीपल को आगे आना पड़ेगा खुद की हिस्ट्री लिखने के लिए। अगर हम क्वीन के भेजे हुए चमचों से अगर हम हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वो हमेशा उनकी वाह करेंगे, तो हमको खुद आगे आना पड़ेगा। So took upon, uh, two historians who took upon the task of exposing the limitations of the Grant Duff writing, मतलब कि ग्रैंट डफ ने जो लिखा था उसमें लिमिटेशंस थे, वो उन्होंने कंप्लीट डिटेल नहीं कहा, तो उन्होंने कहा था हमको खुद आना पड़ेगा और उन्होंने खुद ने बुक लिखी थी, दिख रही है ये ऐसी सब बुक लिखी थी उन्होंने, ठीक है। तो मतलब ये क्या थे, ये नेशनलिस्ट थे, राइट। अब आगे बढ़ेंगे, Indian Histriography वेरियस ideologies, मतलब कि वेरियस पर्सपेक्टिव। तो सबसे पहला था कॉलोनियल, इसके अंदर जेम्स मिल हमने पढ़ा आगे, राइट। तो ये देखो कैसे आए थे, पहले यहाँ पे परमिशन लेने की कोशिश कर रहे थे और बाद में because of the internal political issues इन्होंने यहाँ पे राज कर लिया, राइट। तो समझना है, the earlier scholars who studied and wrote Indian history were mainly British officers. क्यों? क्योंकि वो यहाँ पे आए थे तो उनको राज करना था, था राज करना था यहाँ पे, तो उन्होंने अपना मन किया वैसे लिख दिया और उन्होंने कहा इंडिया तो देखो ऐसे लोग हैं, इनको कुछ आता नहीं है, सांप पकड़ते हैं, तो हमको यहाँ पे रहना पड़ेगा इनको अपलिफ्ट करने के लिए। फिर क्या किया, इंडिया का पूरा जो वेल्थ था उसको ड्रेन कर लिया, राइट। देखो जब आए थे India use to contribute 24% of the world GDP, ठीक है, वर्ल्ड के जीडीपी का इतना कॉन्ट्रीब्यूट करते। जब यहाँ से गए थे तो इंडिया ने कॉन्ट्रीब्यूट करना छोड़ दिया था one two point one percent of GDP. 24% मतलब समझ रहे हो, आज, आज अमेरिका जो है वो समवेयर अराउंड 18% कॉन्ट्रीब्यूट करता है जीडीपी का, इतना स्ट्रॉन्ग नेशन होने के। इंडिया इतना कॉन्ट्रीब्यूट करता तब भी जब वहाँ पर कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी। देखो तो इसलिए यहाँ पे अट्रैक्ट हुए थे, पर हमेशा इन्होंने क्या लिखा, उल्टा ही लिखा कि ब्रिटिश इंडियंस के पास कुछ नहीं था, राइट। सो सबसे पहले जो आए थे वो कौन थे, ब्रिटिश ऑफिसर्स थे और क्रिश्चियन मिशनरीज थे जो यहाँ पे आए थे क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड करने के लिए, राइट, प्रीच करने के लिए। तो उन्होंने ही हिस्ट्री लिखी थी। Their prejudice is clearly reflected in the way some of them have ridiculed, मतलब कि क्रिटिसाइज किया हमारे इंडियन कल्चर को।
Their writings were used to justify the colonial rule, मतलब कि यहाँ पे अंग्रेज को शासन करना ही पड़ेगा, वरना ऐसे लोग जो सांप पकड़ रहे हैं वो और उनकी लाइफ और डिटोरेट होती जाएगी और खराब होती जाएगी, ठीक है, ये उनका पर्सपेक्टिव था। फिर 5 volumes Cambridge history of India publish during 1922 1937 common era are distinguished example of colonial history, ठीक है। चलो अब ओरिएंटलिस्ट हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, ये वो लोग हैं जो कि महाभारत, रामायण ऐसे सब चीज़ों से इंस्पायर होंगे, ठीक है। देखो आज भी योगा, योग जो है ये योगा नहीं होता, ये योग होता है, अंग्रेज बोल नहीं पाते इसलिए योगा कर दिया। जैसे राम होता है वो रामा बोलते हैं क्योंकि वो बोल नहीं पाते, तो ये इंस्पायर करता है लोगों को, राइट। इंडिया से लोग जाना चाहते हैं यूरोप अमेरिका में टू लर्न टेक्नोलॉजी, पर वहाँ के लोग इंडिया में आना चाहते हैं to learn the spiritual process, right. तो ये डिफरेंस है, आज भी हम होल्ड करते हैं पावर। तो समझना, many Europeans scholar felt curious about, ये क्यूरियस थे about the civilization and countries of the east, east मतलब India. Some of the scholars felt administration, admiration मतलब कि इंस्पायर थे, and respect for them, respect भी करते थे, right. This scholars were known as the orientalist. ये इंस्पायर थे, ये पॉजिटिव थे when comes to the Indian culture. Example क्या है इसका, orientalist study the similarities between the Sanskrit and the European languages. उन्होंने कहा कि सिमिलैरिटी है और उन्होंने ये कंक्लूड किया कि संस्कृत जो है वो मदर है ऑल लैंग्वेजेस की। बताते हैं आगे। They focus on more Vedic tradition and Sanskrit literature. Vedic tradition के अंदर जैसे कि हमारा अर्ली वैदिक पीरियड में कैसे था, ह्यूमन सिविलाइजेशन कैसे एनहांस हुआ, ये सब कुछ उनको बहुत इंस्पायर हुआ। जैसे कि अगर ह्यूमन कैसे इवॉल्व किया है तो Indus valley civilization best example है समझने के लिए, राइट। तो ये सबसे वो फैसिनेटेड थे, इसलिए, अ, एक्सकवेशन स्टार्ट किया था, राइट। आर्कोलॉजिकल सर्वे कुछ याद आ रहा है, हाँ। Their studies result in the formulating the notion, एक belief of ancient language that could be mother of all Indian Indo European languages. Indo European languages मतलब कि जो हम पढ़ते हैं ना आज, ये ग्रीक का वर्ड है, ये लैटिन का वर्ड है एक्सेट्रा, बोले ये वर्ड्स भी जो है इसका इंस्पिरेशन आपको संस्कृत में मिलेगा। जैसे कि, अ, मातृ, मातृ संस्कृत वर्ड है जहां से मदर निकला, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं, तो उन्होंने ऐसे सिमिलरिटीज बताने की कोशिश की थी। तो ओरिएंटलिस्ट के अंदर क्या आएगा, सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट मैन है सर विलियम जोन्स, ठीक है। He founded the Asiatic Society in Kolkata, important है। एशियाटिक सोसाइटी किसने बनाई थी? सर विलियम जोन्स ने। Doors for the open the doors for research and in Asian literature and history. Asian literature के बारे में पढ़ने के लिए यहाँ से उन्होंने डोर खोल दिए थे। एक मिनट ना, ठीक है। फिर among the orientalist scholars Friedrich Max Muller, ये सबसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है and he deserves a special mention. बिल्कुल, क्यों? देखो सबसे पहले तो उन्होंने ऋग्वेदा, हमारा जो ऋग्वेदा था उसको पढ़ा, फिर उपनिषद पढ़े और फिर उस बुक को ट्रांसलेट भी की जर्मन में। अब आप मेरी बात समझो, हमारे में से कितने लोग पहले बात तो संस्कृत ठीक से जानते हैं और फिर जानने के बाद कितने लोगों ने वेदा पढ़ा है, तो इंपॉर्टेंट बात है ऐसे पर्सनैलिटी के बारे में।
ये कब कर सकते हैं? जब आप इंस्पायर्ड होंगे, right. In his opinion Sanskrit was the most ancient language of Indian Indo European languages. He deeply interested in Sanskrit literature. He first translated the Sanskrit text of Hitopadesh. Hitopadesh को जर्मन में ट्रांसलेट किया, ये वो बुक थी। फिर क्यों? ताकि यूरोपियन भी पढ़ सके और इंडिया का कल्चर के बारे में समझ सकें। फिर he was the editor of 50 volumes of the sacred books of the East, important है। He also compiled Rigveda which was published in 6 volumes. He translated Rigveda in German. सोचो इतना इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था। Lately Edward Said, a scholar who, who has re-evaluated the Orientalist writing, has thrown light on the imperialistic interest of Orientalist scholar. अभी इंपॉर्टेंट है नहीं, इंपॉर्टेंट बात क्या है कि मैक्स मिलर जी ने संस्कृत के टेक्स्ट को जर्मन में ट्रांसफर किया था। उनके बुक कौन कौन सी थी? हितोपदेश थी, ऋग्वेदा थी और जो सेक्रेड बुक ऑफ ईस्ट थी, ताकि यूरोपियंस भी इसके बारे में पढ़ सकें, ठीक है। और ये ओरिएंटलिस्ट थे, इसलिए ये पॉजिटिव थे when comes to the Indian culture. इन्होंने ये भी कंक्लूड किया कि संस्कृत जो है वो मदर है of all Indo Greek language, Indo European language. European मतलब ग्रीक, लैटिन, इन सब का जो सोर्स है वो संस्कृत हो सकता है, ठीक है। अब देखो ये सिंपल MCQs आपके बुक में दिए हुए हैं, इसको आराम से सॉल्व करना। Dash translated the Sanskrit text Hitopadesh, अभी पढ़ा है हमने। फिर dash was the first director general, अभी पढ़ा है। देखो शर्माना मत, कमेंट सेक्शन में आंसर बता देना, राइट, इससे प्रैक्टिस भी होएगी। और इसके अलावा आपके कोई क्वेश्चंस हो तो do let me know, right, दोनों एड्रेस कर दिए जाएँगे, मैं पढ़ लेता हूँ सब, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे। अब ये फिर से समराइज वर्जन है, आगे हम जो पढ़ेंगे उसका। फर्स्ट तो नेशनलिस्ट जो थिंकर्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 किसने लिखा था? विनायक दामोदर सावरकर, खतरनाक पर्सनैलिटी। इंडिपेंडेंस मूवमेंट को इन्होंने फिर से स्पार्क किया था, इग्नाइट किया था। थीम थी इंडिपेंडेंस स्ट्रगल। उन्होंने कहा था जगो, अब फिर से लड़ो, देखो पहले भी क्या था हमने, फिर से करना पड़ेगा। और फिर ही 1947 में हमको इंडिपेंडेंस मिला, राइट। तो ऐसे लोग इंपॉर्टेंट थे। प्रिमिटिव कम्युनिज्म, कम्युनिज्म मतलब जो बताएँगे कि दुनिया के अंदर जो क्लास बने हुए हैं, अपर क्लास लोअर क्लास, उसके बारे में, टू स्लेवरी। फिर कॉमरेड श्रीपद अमृत, अमृत डांगे, डांगे भाई साहब ने लिखा था ये, ठीक, इंपॉर्टेंट था इनका कंट्रीब्यूशन, खतरनाक पर्सनैलिटी थे ये भी, इंस्पायर थे कार्ल मार्क्स जी से, इसलिए मार्क्सिस्ट बोलते हैं इनको। और Marxist Histriography theme. Gulamgiri was again written by Mahatma Jyotirao Phule, important है, मतलब कि विमेन एजुकेशन ट्रांसफॉर्म करने के पीछे इनका इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है। इनकी वाइफ लाइक उनके ऊपर we have designated Pune university, right, Savitribai Phule. तो ऐसे बढ़िया बढ़िया पर्सनैलिटी भी जन्म लिया था, सोचो इनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं हम। Exploitation of women, Shudras and Ati Shudras, इनका थीम थी सबाल्टर्न, मतलब the lower section of society. बाद में who are the Shudras, untouchables, again important personality Baba Saheb Ambedkar.
इनके बारे में भी आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। सब अल्टर्न के बारे में इन्होंने ज़्यादा बहुत लिखा था, इसी वजह से ही क्या हुआ था लास्ट में ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना के ही माने थे, राइट। तो ये होता है एक पर्सनैलिटी। फिर role of people belonging to the Dalit caste, उनका रोल क्या था, ठीक है, उनके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है। स्त्री पुरुष तुलना, he was the first women to write about the feminist equality for women, male dominance के अगेंस्ट लिखना। फिर दी हाई कास्ट हिंदू, ये हो जाता थोड़ा सा, बाय पंडिता रमाबाई, ठीक है। और भी फेमिनिस्ट है, आगे पढ़ेंगे। पहले तो हम ये सब जो यहाँ पे पढ़ा है इसके बारे में समझते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप। बढ़ते हैं आगे। अब नेशनलिस्ट Histriography मतलब क्या करेंगे, ये ऐसे लोग होंगे जो बोलेंगे ये क्वीन है ना इंडिया में क्यों आई थी, because of this Kohinoor, ये कोहिनूर का हीरा लेने के लिए आए थे आप यहाँ पे, वरना आप आते नहीं, हम पहले से बहुत पैसा था हमारे पास, हम पहले से ही गोल्डन बर्ड थे, सोने की चिड़िया थे, इसलिए आप यहाँ पे आए, ठीक है, हमको एक्सप्लॉइट करने के लिए। सो, आ, उनका क्या बिलीव होगा कि to restore the Indian pride, Asian glory of India and self esteem to the Indian readers. The writings known as the nationalist Histriography. Nationalist writings in Maharashtra were inspired by Vishnu Shastri Chiplunkar, ठीक है, ये नेशनलिस्ट थे। He criticise the prejudice, prejudice histories of the Asian India written by the British officers. उन्होंने कहा कि वो अपना बायस लेके आते थे, उन्होंने हमेशा अंग्रेजों की वाहवाह की थी, पर ऐसा नहीं है, आपको जगना पड़ेगा, अपना इतिहास खुद लिखना पड़ेगा, लोकल लोगों को आगे आना पड़ेगा खुद का इतिहास लिखने के लिए, तभी जो आने वाली जनरेशन है वो सही बात पढ़ेगी, वरना जो अंग्रेज ने लिखा है वही पढ़ेंगे और अपना कल्चर को भूल जाएँगे, तो हमें खुद लिखना पड़ेगा। So nationalist historians try to seek golden era of British, uh, Indian history. Golden era मतलब सोने की चिड़िया थी, हमारे पास पैसा था, गोल्ड था, सोना था, तभी तो आप आए यहाँ पे। They are at times blamed for ignoring the critical analysis of the historical truth. Critical analysis मतलब कि उन्होंने बस ऐसा लिख दिया, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, नेशनलिस्ट Histriography का काम कौन थे, जो जिन्होंने ये कहा था कि इंडिया के पास ग्लोरी थी, पैसा था, तभी तो अंग्रेज आए थे। इंपॉर्टेंट कौन कौन थे, महादेव गोविंद रानाडे जी, रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, विनायक दामोदर सावरकर, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा देख लेना, राइट। अब नेशनलिस्ट Histriography में सबसे ना-, आगे जो नाम आता है इट्स वी के रजवाड़े जी। इन्होंने क्या कहा था, Rajwade was well known for his, his writings in Marathi and varied on varied subjects. कई सब्जेक्ट्स के ज्ञाता थे, जैसे history, linguistics, ethnology, grammar etcetera. He was the firm opinion, ये फर्म ओपिनियन के थे कि we should write our own history, ना कि कोई अंग्रेज की लिखी हुई बुक के बारे में पढ़ना है। इसलिए उन्होंने क्या कहा था, ग्रैंड एफ की बुक के ऊपर खुद की बुक लिखी थी उसको एक्सपांड करने के लिए। He complied, compiled and edited 22 volumes of मराठांचा इतिहास साधने, ये बुक लिखी थी इन्होंने। To he wrote very scholarly preface to all the 22 volumes. He stated history is all inclusive image of the past history. आप बस राजा के बारे में लिख के खत्म नहीं कर सकते, आपको प्रजा के बारे में लिखना पड़ेगा, शासन के बारे में लिखना पड़ेगा, कितने वॉर लिखे, सब कुछ के बारे में आपको बताना पड़ेगा। It does not include Does not only include the stories of political images, conspiracies, wars of seizing power, he insisted that history should be written only using the authentic document source. मतलब कि ये क्या थे, फिर से ये क्रिटिकल थे, इन्होंने बस जो चीज़ आई उसको फॉलो नहीं किया, उसको क्रिटिकली एग्जामाइन किया, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को ही रेफर किया। अब इनकी एक और थ्योरी थी कि टाइम, स्पेस एंड पर्सनैलिटी। उन्होंने कहा कि समझो आपको छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में समझना है, ठीक है, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि बस आप उनके बारे में लिख के नहीं जा सकते, आपको अगर उनका शासन कंपेयर करना है, उनका गवर्नेंस कंपेयर करना है, तो उनके ज़माने में औरंगजेब थे, ठीक है, तो औरंगजेब का शासन कैसा था वो भी बताइए, तो हमको पता चलेगा कि एक्चुअली इनके शासन में क्या गलत था और इनके क्या शासन में क्या सही था। और फिर इनके लोकल पीपल कैसे थे, क्या वो उनकी जो हैप्पीनेस था वो सेम इनके टाइम पे था, तो ये होगा सही आपका हिस्ट्री लिखना, ना कि बस इनके बारे में आए आपने क्रिटिसाइज कर दिया और निकल गए। जैसे कि अंग्रेज जब इंडिया में आए थे तो उन्होंने बस कहा कि इंडिया के अंदर पैसा नहीं था, ये सब गरीब थे, तो इन्होंने कहा कि आपके टाइम पे वहाँ पे कितना पैसा था वो भी बताइए, तो हमें एक्चुअल रियलिटी पता चलेगी, राइट, तभी तो हिस्ट्री सामने आएगी ना। हाँ, तो यही उन्होंने कहा बात था। अब आगे बढ़ते हैं और चीज़ों। अब V D Savarkar important personality again, उन्होंने अपनी बुक लिखी थी इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857, जिन्होंने फिर से स्पार्क किया था। उन्होंने कहा था कि उठो जवानों, लड़ो और अंग-, अंग्रेज को भगाओ यहाँ से, ईस्ट इंडिया कंपनी को भगाओ यहाँ से और आज़ादी पाओ, इंडिपेंडेंस पाओ, ठीक है। So national histriography help in triggering the independence movement of Indian people against the British rule. फिर दामोदर, ग्रेट इंपॉर्टेंस। फिर नेशनल Histriography प्रोवाइडेड मोमेंटम, इन्होंने मोमेंटम प्रोवाइड किया राइटिंग ऑफ रीजनल हिस्ट्रीज। इनके बाद कई हिस्टोरियंस आगे आए, उन्होंने हिस्ट्री लिखना स्टार्ट की। As a result attention of historians was drawn to the geographical conditions and history of the southern India region, ठीक है। इनके बाद अब इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पे ध्यान देना कि वी के रजवाड़े जी जो हमने आगे पढ़ा था, फाउंडेड दी भारत इतिहास, अ, समाज शोधक मंडल, कब कहाँ पे किया था, पुणे में 1910 में, ठीक है। तो फैसिलिटेट व्हाट, हिस्टोरिकल रिसर्च। अब आगे बढ़ते हैं, अब समझते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद क्या हुआ। अब 1947 में हमको इंडिपेंडेंस मिल गया तो कॉलोनियल टाइप ऑफ हिस्ट्री बंद हो गई, अब नई हिस्ट्री राइज होगी, तो डेवलपमेंट होगा कैसे। Now along with the writing of dynasty histories, culture, social, economical histories were also being written. Scholars of the post independence began to feel the need of writing histories of various communities, जैसे कि साइंस के बारे में, इकोनॉमिकल सिस्टम के बारे में, पॉलिटिकल सिचुएशन के बारे में, ideologies के बारे में, कल्चर एस्पेक्ट्स के बारे में लिखना स्टार्ट किया। Histriography of this era has been influenced mainly by three ideologies, या फिर, uh, ideologies और school of thought, new school of thought का डेवलप हुआ यहाँ पे। न्यू स्कूल ऑफ थॉट याद आ रहा है, कार्ल मार्क्स वगैरह। सो सब, uh, Marxist history, subaltern history and feminist history, तीनों के बारे में पढ़ेंगे और तीनों पे शॉर्ट नोट पूछा हुआ है आपके बुक में, तो ध्यान देना, आइडिया मिल जाएगा आपको यहाँ से।
अब ध्यान देंगे, मार्क्सिस्ट हिस्ट्री मतलब ये इंस्पिरेशन लेते हैं किससे, कार्ल मार्क्स जी से। कार्ल मार्क्स जी पे हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, कुछ एट मिनट्स का वीडियो है। यहाँ पे आई बटन पर क्लिक करना, सब कुछ मिल जाएगा। वहाँ पे डिटेल में समझाया हुआ है कि मोड्स ऑफ प्रोडक्शन क्या है, हैव्स और have not क्या है, गरीबी कैसे आई, क्या क्या डिफरेंस है, सब कुछ वहाँ पे समझाया हुआ है। So accordingly the analysis impact of every social event of significance has remained the basic theme of Marxist Histriography. क्या क्या थे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन वगैरह वो सब वहाँ पे है। अब हम डायरेक्टली समझेंगे मार्क्सिस्ट हिस्ट्री के बारे में और कौन से कौन से स्कॉलर थे। इंपॉर्टेंट नाम है Damodar Kosambi. See, Marxist historians in India studied the transition within the caste system. जैसे कि पहले वर्णा सिस्टम था, राइट, उसके बाद हम देखेंगे तो अपर क्लास लोअर क्लास आ गया, तो ये ट्रांजिशन कैसे आया, मेन रीजन क्या था, इस सब के बारे में बताने की कोशिश करेंगे। Among the notable Indian historians who adopted Marxist ideology या फिर perspective framework like scholars like Damodar Dharmanand Kosambi, comrade Shripad Amrit Dange, Ramsharan Sharma, comrade Sharad Patil. अभी डांगे जी ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया था, was a founder member of the Indian Communist Party as well as he written a book in the primitive communism to slavery. ये बुक उन्होंने लिखी थी, ये इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब सबाल्टर्न मतलब जो common man, common man, lower of the lower section of the society, उसके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है। जिनको कोई नहीं जानता इनके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है, तब हमको रियल हिस्ट्री पता चलेगी। The seeds of subaltern history was found in the Marxist school of thought या फिर मार्क्सिस्ट हिस्टोलॉजी, ठीक है, Histriography. The role of Italian historian Antonio Gramsci is very important in developing the idea of history should be written starting from the bottomest rank of the people. इनके बारे में लिखना स्टार्ट करना, ना कि राजा के बारे में लिखते लिखते लोकल पीपल के बारे में आना। इन्होंने कहा कि लोकल पीपल से राजा के पास जाओ, जब लोकल पीपल सुखी होंगे इसका मतलब राजा वहां का सही आदमी है, सही शासन कर रहे हैं, राइट, इनका ये मतलब था in the society. In fact subaltern means the bottomest rank, important है। फिर फोकलोर्स जो हमने पवाड़ा वगैरह सुना था, वो बेस्ट सोर्सेज के बारे में जानने के लिए has been considered as one of the important source of the writing of the subaltern histories. Ranjit Guha and Indian historian played a major role in establishing subaltern history as an important academic school of Histriography. इनका important contribution है। However, we may point out such before the onset of subaltern ideology similar to the thoughts were expressed by Mahatma Jyotirao Phule और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। इन दोनों के बारे में भी समझते हैं, राइट। एक मिनट देना, आइए तो उसे समझते हैं इनके बारे में। ये हमारे महात्मा परम पूज्य महात्मा ज्योतिराव फुले और ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, दोनों एकदम खतरनाक इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटी है। कभी आराम से समझाएंगे इनके बारे में, राइट। अभी बस ऊपर ऊपर समझते हैं। तो महात्मा ज्योतिराव फुले, फुले जी का ओरिजिनल सरनेम क्या था? उनका सरनेम था मोरे, राइट। थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, कभी आराम से पढ़ाएंगे, right. So Mahatma Jyotirao Phule unfolded the history of uh, शूद्र अति शूद्र मतलब the lowest and the lowest section of the society. Communities in his book, थोड़ा गुलामगिरी, गुलामगिरी इनकी बुक थी। He drew attention to the exploitation, वहां पे उन्होंने कहा कि एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। वापस कार्ल मार्क्स में जाएंगे, एक्सप्लॉयटेशन क्या था समझ में आएगा। Exploitation of women, Shudras and Ati Shudras done under the name of religion, caste. जैसे फॉर एग्जाम्पल वर्णा सिस्टम के अंदर ब्राह्मण, क्षत्रियास, वैश्यास और Shudras, Shudras were not even allowed to enter the temples, drink water etcetera. तो उन्होंने कहा इनके साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हुआ है उसको जानना इंपॉर्टेंट है, right. Shudra and Atishudra indicates the bottomest rank of the caste system यहाँ पे, राइट। सेम काम किया था बाबा साहेब अंबेडकर जी ने। रोल ऑफ द पीपल, मतलब देखो ऐसे आदमी जिन्होंने ये सब कुछ सहा और फिर बाद में खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बना के माने देश का, इससे बेटर पर्सनैलिटी कौन हो सकते हैं, राइट। सो कभी पढ़ाएंगे इनके बारे में, अब ध्यान देना। The role of people belonging to Dalit caste is very significant. और देखो कोई रिलीजन, कोई कास्ट से लिंक मत करना, you should get inspired him as a personality कि इतने नीचे से इतना ऊपर उठना बहुत बड़ी बात होती है, right. The role of people belonging to Dalit caste is very significant in shaping the various cultural and political aspects of India. इनके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है, राइट। इनका कॉन्ट्रीब्यूशन क्या था, but they were, their role was not duly acknowledged, उनको हमेशा नेग्लेक्ट किया गया in the colonial and nationalist Histriography. इन्होंने दोनों ने ही इनके बारे में कहीं पे मेंशन नहीं किया है। So doctor Baba Saheb Ambedkar focusing on his fact consistently wrote about it. दो बुक लिखी थी उन्होंने, who were the Shudras and the untouchables, may be cited as an example of history subaltern type. ठीक है, चलो अब आगे हम पढ़ेंगे फेमिनिस्ट के बारे में। फर्स्ट वाज ताराबाई जो हमने पीछे पढ़ा था, फिर पंडिता रमाबाई, फिर crossing the threshold essays in social history Meera Kosambi, इन्होंने लिखा था life stories of Ramabai and doctor Rukhmabai. ये थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में हो जाता है मेरे से, तो इग्नोर करना बस। ये फेमिनिस्ट थे। Feminist means what? Believe in equal equality for men and women. फिर writing caste, gender, reading Dalit testimonies, doctor Sharmila Rege, Dalit women testimony, ये दोनों थे, फेमिनिस्ट भी थे और सबाल्टर्न। दलित मतलब the lowest section of society, उनके बारे में लिखा था और विमेन के अपलिफ्टमेंट के बारे में लिखा था। तो दो स्कूल ऑफ थॉट को बिलोंग करते हैं। फिर मराठी रियासत गोविंद सखाराम जी ने लिखा था, इनको, इनको कहते हैं रियासतकार। तो चलो ये लास्ट थ्योरी है, पढ़ते हैं। फेमिनिस्ट मतलब what? Equal opportunities for women, ठीक। तो अब क्या हुआ था, अभी तक हमने जो भी हिस्ट्री पढ़ी थी वो मेल डोमिनेटेड थी, right. Period mainly main scholars have evolved in writing, main scholar का था। So the role and achievements of women in history remain neglected. जैसे कि मैं आपको पूछूं तो एक आ, सुल्तानों में एक आ, थी विमेन, उनका नाम बताया आपको, रजिया सुल्तान, ठीक है। तो विमेन का पोजीशन इंपॉर्टेंट था, पर इनके बारे में किसने लिखा ही नहीं, राइट। वैसे ही इनके बारे में लिखना इंपॉर्टेंट है। तो कैसा होगा जब विमेन खुद आगे आएंगी। So remain neglected. To highlight this fact, major task faced by the feminist historians. Also, it was important to study and compile the history writings of women according to women's perspective. It was necessary to rethink of women's position in India, uh, या फिर history. So, among the women authors, Women nineteen century Tarabai Shinde was the first foremost मतलब first women who wrote attacking the male dominance. जो मेल डोमिनेंस है उसके बारे में अटैक करने हैं सोशल सिस्टम में, कास्ट में, सबसे पहले बुक किसने लिखी थी? ताराबाई शिंदे जी ने, इंपॉर्टेंट है। फिर हर बुक, ये थोड़ा इग्नोर करना गलत हो गया, स्त्री पुरुष तुलना, पब्लिश इन 1882। इनके बाद जस्ट क्या हुआ, अब इनके बाद और वुमेन वुमेन इंस्पायर हुए, उन्होंने भी लिखना स्टार्ट किया, जैसे कि 1888 में पंडिता रमाबाई जी ने लिखना स्टार्ट किया, right, publish the entitle the high caste Hindu women, right. तो फेमिनिस्ट मतलब क्या, जो बिलीव करते हैं equality for men and women. फिर आएँगे फेमिनिस्ट Histriography, हिस्ट्री। देखो आज की विमेन ये है, वो घर का खाना बनाती है, बच्चे संभालती है, काम भी करती है, सब कुछ करती है, but what they they lack in equal opportunity. तो हमारा काम क्या है, हम उनको इक्वल मौका दें। इसलिए गवर्नमेंट भी बहुत कुछ कर रही है, बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ एक्सेट्रा, राइट। तो हमें भी सपोर्ट करना है उनको और आगे उनको प्रमोट करना है। So feminist literature of post independence era concentrated on the issues like employment of women, women को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलते, इक्वल वेजेस नहीं मिलते, treatment meted out to their work place, right of political equality, politically दोनों इक्वल है, दोनों को इक्वल मौका मिलना चाहिए आगे बढ़ने का, इलेक्शन लड़ने का, सब कुछ, right. Among the recently published feminist literature, Meera Kosambi book crossing the threshold, feminist essay in the social history is is importance. It contains the essays, life stories किस किस की उसमें, पंडित रमाबाई जी की और doctor Rukhmabai. Doctor Rukhmabai why important, first practising lady doctor in India, दोनों इंपॉर्टेंट है। Tarabai Shinde was the first women to write and Rukhmabai was the first practising lady in India. A lot of literature is available unfolding the viewpoint of Dalit women of Maharashtra. Dalit women मतलब वापस subaltern theory. Doctor Sharmila Rege work noteworthy in this context. Her book Writing Caste, Writing Gender, Reading Dalit uh, Women Testimonies includes her essay on autobiographies of Dalit women, right? इतना सब कुछ है। अब यहाँ पे हमारा होता है चैप्टर ऑलमोस्ट खत्म। अब आपको फटाफट क्या करना है, देखो ये सब स्क्रीनशॉट ले लेना कि हरिश्चरित्र किसने लिखा था। आपको बस क्या ध्यान, बाकी लोड मत लेना, इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे समझना आपको कि बुक का नाम क्या था, ऑथर क्या थे, उनकी थीम क्या थी। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको तो आप यहाँ पे लिख सकते हो, लास्ट मोमेंट पे आराम से रिवाइज हो जाएगा। फिर सेम ये वापस बखर क्या थी, सब कुछ यहाँ पे आराम से स्क्रीनशॉट ले लेना। ये फिर से नेशनलिस्ट, फिर Colonial Histriography में क्या डिफरेंस था, बुक कौन सी थी, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट। फिर ये हमारे when comes to the FEMINIST Histriography, ये भी सेम, राइट। तो यहाँ हम एंड पे आते हैं। अब देखो अपकमिंग वीडियोस में अब आएगा पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट वीडियो, उसके अलावा we are planning for some other subjects too, देखते हैं कैसे प्लान होता है। इसके अलावा you have any questions do let me know in the comment section, will try to cover it, right. So thank you guys for listening patiently, right. तो मिलते हैं जल्दी, जय हिंद।